हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope I all are doing fine and आपकी जो तैयारी है वो बहुत अच्छे से चल रही है। चलिए अपनी class के साथ आगे बढ़ते हैं। लास्ट class में हमने पढ़ा था not For Profit Organisations के बारे में, npo के बारे में, ठीक है, जो चैरिटेबल इंस्टीट्यूट्स होते हैं या जो लोग प्रॉफिट के लिए जिनका प्रॉफिट मोटिव नहीं होता, उन ऑर्गेनाइजेशंस को हम कहते हैं not For Profit Organisations, ठीक है। लास्ट class में हमने रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट देख लिया था, इसका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट देख लिया था, ठीक है। आज हम बात करेंगे balance sheet के ऊपर, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। balance sheet काफ़ी हद तक जो balance sheet होती है वो npo की भी सेम ही होती है, ठीक है। सिर्फ दो तीन जगह पर आपको जो टर्मिनोलॉजी है वो उसका फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। Same liability side amount, assets, again amount, ठीक है। और आपको वो रूल याद होगा जब हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पढ़ा था तो सबसे पहले हमने उसमें पढ़ा था कि जो सबसे पहले है वहाँ पर आते हैं फिक्स्ड एसेट्स, ठीक है। जो इसका ऑर्डर है वो रहता है कि जो फिक्स एसेट्स हैं वो ऊपर आते हैं और जैसे जैसे उसकी एसेट की जो रिकरिंग पीरियड है, मतलब वो कितने टाइम तक रहेगा हमारी balance sheet में, उसके रिड्यूसिंग उसमें हम नीचे लिक्विड एसेट्स को दिखाते चले जाते हैं, ठीक है। फिक्स एसेट्स आ गया, उसके बाद हमारे करंट एसेट्स आ जाते हैं। करंट एसेट में हमारा कैश, बैंक, किसी से हमने पैसे लेने हैं। अब पैसे लेने हैं जो npo में जिससे हमने पैसे लेने होते हैं उसको हम क्या कहते थे? सब्सक्रिप्शंस, ठीक है। अब सब्सक्रिप्शन इसमें कौन सी आएंगी? जो एरियर में है, मतलब जो आउटस्टैंडिंग है, जो पैसे अभी आए नहीं है लेकिन वो पैसे आने हैं, राइट। उसके बाद हमारी कोई एक्रूड इनकम्स हैं वो इधर आ जाएंगी, ठीक है। इंटरेस्ट हो सकता है, कोई डिविडेंड हो सकता है, इस तरह की जो इनकम्स हैं वो इस साइड आ जाएंगी। और क्या आ जाएगा एसेट साइड में? हमारे जो प्रीपेड एक्सपेंसेस थे वो भी सब balance sheet में एसेट साइड में आ जाएंगे, ठीक है। अब लाइबिलिटी वाली साइड चलते हैं। लाइबिलिटी साइड में सबसे पहले हम क्या लिखते थे जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कर रहे थे प्रोप्राइटरशिप की, तो कैपिटल लिखते थे, ठीक है। यहाँ पर कैपिटल क्यों नहीं लिख सकते हैं, सिर्फ कैपिटल क्यों नहीं लिख सकते हैं? क्योंकि यहाँ पर एक कोई पर्टिकुलर पर्सन इन्वॉल्व नहीं है, यहाँ पर वो कैपिटल फंड कहलाता है, मतलब वही है, पैसा वही है कि जो आपके पास जो इसका फंड है टोटल जो उसकी नेटवर्थ है, वो आपको कैपिटल फंड उसमें आपको शो हो जाती है, ठीक है। और इसमें हम जो हमारा सरप्लस होगा, कोई भी सरप्लस कहाँ से आएगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट से जो सरप्लस होगा वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा, और कोई और डेफिसिट होगा तो वो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, राइट। चलिए और क्या आ सकता है यहाँ पर, और बाकी जो अलग-अलग फंड्स हैं, कोई स्पेसिफिक फंड्स हैं वो आ जाएंगे, कोई फंड्स हो सकते हैं, स्पोर्ट्स फंड हो सकता है, प्राइज फंड हो सकता है, इस तरह का कोई भी जो फंड है, एक्स वाई जेड कोई भी फंड है वो इस साइड आ जाएगा। और क्या आ जाएगा, और हमारे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस आ जाएंगे, ठीक है। और क्या आ सकता है, कोई भी जो सब्सक्रिप्शंस हैं, ठीक है, ये जो सब्सक्रिप्शंस थी अगर एडवांस में आई हैं तो वो इस साइड आ जाएंगी, लाइबिलिटी साइड, ठीक है, और आप टोटलिंग कर देंगे इसको। ये जो है ये है हमारा बेसिक फॉर्मेट balance sheet का। बाकी इसको एक सवाल में भी, अ, at the end of the class हम एक क्वेश्चन करके देखेंगे जिसमें हम balance sheet बनाएंगे, कोई आपको कन्फ्यूजन हो तो वहाँ दूर हो जाएगा, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसमें दो तरह से accounting होती है। एक तो हमने जो देखी कि आप receipt, uh, receipt and payment account बना रहे हैं, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बना रहे हैं और फिर balance sheet बना रहे हैं, ठीक है। balance sheet में अभी हमने बात करी थी कि फंड्स थे हमारे पास अलग-अलग, सॉरी फंड्स थे, ठीक है। फंड बेस्ड accounting क्या है कि कोई फंड है, कोई स्पेसिफिक फंड है हमारे पास, उसका हमने बैलेंस निकालना है, ठीक है। उसको जो balance sheet में जो फिगर आएगी उसका हमने अमाउंट निकालना है। तो चलिए एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज कीजिए हमारे पास एक स्पोर्ट्स फंड है। फंड में स्पेसिफिक और अनस्पेसिफिक दोनों हो सकते हैं, ठीक है। स्पेसिफिक हम ले रहे हैं स्पोर्ट, अ, स्पोर्ट्स फंड। एक बात का ध्यान रखिए, जो स्पेसिफिक फंड होते हैं ना, इसका सिर्फ उसी पर्पस के लिए यूज़ हो सकता है, मतलब बाहर किसी भी पर्पस के लिए जो यूज़ है उसका वो रिस्ट्रिक्टेड है। और जो अनस्पेसिफिक हैं, जो अनरिस्ट्रिक्टेड फंड्स हैं, वो आप किसी भी, अ, उसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। जो आपका कैपिटल फंड है वो एक तरह से अनरिस्ट्रिक्टेड फंड होता है आपका, जिसको आप किसी भी पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और जो ये स्पेसिफिक फंड है, इसमें आप एक पॉइंट ज़रूर नोट कर लीजिएगा जब भी आप ये वीडियो देख रहे हो कि ये जो स्पेसिफिक फंड है, जब ये स्पेसिफिक फंड का पर्पस फुलफिल हो जाता है, ठीक है, और उसके बाद भी अगर बैलेंस बचता है हमारे पास, ठीक है, तो ये बैलेंस जनरल फंड में, मतलब हमारे कैपिटल फंड में इसको हम ऐड कर देते हैं। ठीक है, अगर पर्पस फुलफिल होने के बाद कुछ बैलेंस बच जाता है तो उसे हम अपने कैपिटल फंड में ट्रांसफ़र कर देते हैं, राइट। चलिए अब हम एग्जांपल ले रहे थे स्पोर्ट्स फंड का, तो सपोर्ट्स, स्पोर्ट्स फंड में क्या-क्या हो सकता है। ठीक है, स्पोर्ट्स फंड में दो चीज़ें हो सकती हैं, कोई आपका एक्सपेंस होगा या कोई आपकी इनकम होगी, राइट। इनकम किस चीज़ के लिए हो सकती है कि आपने जो स्पोर्ट्स फंड वाला पैसा था ये इन्वेस्ट किया हुआ था कहीं और उसके ऊपर इंटरेस्ट आ रहा है हमें, तो ये क्या हो जाएगा फंड में ऐड हो जाएगा, क्योंकि इससे फंड का बैलेंस जो है वो बढ़ेगा। एक्सपेंस क्या हो सकता है कि आपने कोई इवेंट ऑर्गेनाइज किया स्पोर्ट्स का, उसमें आपका एक्सपेंस हो गया, तो ये जो एक्सपेंस है ये डिडक्ट हो जाएगा उस फंड में से, क्योंकि उस फंड में से पैसा यूज़ हुआ है तो वो फंड कम हो जाएगा। ठीक है, अब एक मैं आपको एग्जांपल दूं, अगर हमारे पास ओपनिंग फंड है एक लाख रुपए, ठीक है, दूसरा केस सिनेरियो ले रहे हैं हम, ओपनिंग फंड है हमारे पास दस हज़ार रुपये, ठीक है, स्पोर्ट्स फंड ही है दोनों, अलग अलग टाइम से, टाइम टाइम के फंड्स हैं ये, ठीक है। इसमें हमने एक्सपेंस कर दिया सेवेंटी थाउजेंड का और इनकम आ गई हमारे पास टेन थाउजेंड की इंटरेस्ट, तो बैलेंस बचता है हमारे पास फोर्टी थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। बट ऑन द कॉन्ट्रेरी अगर हमारे पास दस हज़ार रुपये इसका ओपनिंग बैलेंस है, ठीक है, और हमारा जो इनकम है वो हुई हज़ार रुपये की, दस हज़ार इसमें ऐड होना था तो इसको ब्रैकेट में नहीं डालेंगे, ठीक है, और जो एक्सपेंडिचर है वो हो गया हमारा अठारह हज़ार रुपये का, तो ये नेगेटिव आ जाएगा सेवन थाउजेंड रुपीज़। तो ये नेगेटिव कैसे हो सकता है स्पोर्ट्स फंड का बैलेंस, ठीक है, कभी भी किसी भी फंड का जो बैलेंस है वो नेगेटिव नहीं हो सकता। उसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो सेवन थाउजेंड का अमाउंट आया इसको हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं, अपना एक्सपेंडिचर वाली साइड, डेबिट साइड, ये सेवन थाउजेंड है जो वो वहाँ पर शो हो जाएगा और जो आपका फंड का बैलेंस है वो ज़ीरो हो जाएगा। कभी भी कोई भी फंड नेगेटिव में नहीं हो सकता, ये इस चीज़ को आपने खासकर ध्यान रखना है, राइट। चलिए अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है हमारा sale of an old asset, ठीक है। अब कोई अगर npo के पास एसेट है, ठीक है, एक एसेट है, सपोज हमारे पास एक मशीन है, चलिए मशीन छोड़िए, कार है, ठीक है, बढ़िया सी एक बी एम डब्ल्यू कार है, ठीक है, उसकी जो बुक वैल्यू थी वो दस लाख रुपए रह गई थी, ठीक है, डेप्रिसिएशन लगा के दस लाख रुपए रह गई थी। अब होगा क्या, जब आप इसको सेल करेंगे तो इसमें दो हो सकते हैं कि या तो आपको सेल पे हुआ प्रॉफिट या आपको सेल पे हुआ लॉस, ठीक है, सेल पे प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। अगर तो दस लाख रुपए से ऊपर बिक जाएगी गाड़ी तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा, अगर नीचे बिकेगी तो लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो अगर तो प्रॉफिट होता है, अगर तो होता है प्रॉफिट तो आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में ये इनकम साइड आ जाएगा, ये वाला प्रॉफिट, ठीक है। अगर आपको हो गया लॉस, दस लाख की ना बिकी, तो ये जो इसका लॉस होगा ये आपका एक्सपेंडिचर साइड में आ जाएगा, और जो एसेट अकाउंट होगा वो जैसे हमने डेप्रिसिएशन, अ, करते वक्त एक, अ, एसेट अकाउंट बनाते थे, तो एसेट अकाउंट में से उसकी सिर्फ बुक वैल्यू डिडक्ट हो जाएगी, राइट। आगे चलकर इसका एग्जाम्पल इसका भी देख लेंगे। चलिए अब एक जनरल रूल मैं आपको दे देता हूँ, आपको एग्ज़ाम में आप सिर्फ अगर ये भी याद रख लेंगे तो आपकी काफ़ी हद तक की अकाउंटिंग हो जाएगी, ठीक है। ये कंसेप्ट नहीं है, ये सिर्फ एक शॉर्टकट है, तो प्लीज़ इसको सिर्फ इसके ऊपर रिलाई मत करना। ये आपको एक मैंने चीट कोड दे दिया है, ठीक है। Previous year, current year, outstanding, advance, कोई भी आपकी इनकम है या एक्सपेंडिचर है, अगर आप उसके ऊपर ये रूल लगा देंगे तो आपका जो जवाब है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। आपने ध्यान रखना है कि अगर प्रीवियस ईयर की बात हो रही है और कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस की बात हो रही है, मतलब प्रीवियस ईयर में हमारा कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस या इनकम रह गया था, तो उसको हम कर देंगे डिडक्ट माइनस, और अगर ये एक्सपेंस या इनकम करंट ईयर से रिलेट करती है तो उसको हम कर देंगे ऐड, एंड वाइसा वर्सा अगर प्रीवियस ईयर का कोई एडवांस है तो उसको हम ऐड कर देंगे और करंट ईयर का कोई एडवांस है उसको हम डिडक्ट कर देंगे। अब इसके पीछे का लॉजिक क्या है? अब हम जो हमारी अकाउंटिंग हो रही है, जो हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बन रहा है, वो बन रहा है करंट ईयर के लिए, ठीक है। तो आप सोच के देखिए कि अगर कोई प्रीवियस ईयर का आउटस्टैंडिंग खर्च, अ, इनकम थी वो हमारी, हमें इस साल रिसीव हुई, सपोज हमारी एक लाख के रुपए की इनकम थी इस साल, जिसमें से मैं आपको कह देता हूँ कि दस हज़ार रुपये जो थे वो पिछले साल के थे जो हमें इस साल रिसीव हुए हैं, तो आपको ये दस हज़ार माइनस करने पड़ेंगे इस साल की इनकम निकालने के लिए, ठीक है। वही हमने किया, प्रीवियस ईयर का आउटस्टैंडिंग कोई था उसको डिडक्ट किया। ऐसे ही आपके बाकी के जो तीन केसेस हैं वो भी आपको ईजिली सॉल्व हो जाएंगे, राइट। यहाँ तक तो बात हो गई हमारे सारे कंसेप्ट्स की, ठीक है। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर, एक बार ही देखते हैं कि क्वेश्चन में हमें सारी क्लैरिटी मिलती है या नहीं।
आप जब भी ये वीडियो देखें तो इसको प्लीज़ पॉज करके खुद एक बार बनाने की ट्राई करें। इसका receipt and account, receipt and payment account आपको दिया हुआ है, इसमें आपको बनाना है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, ठीक है। सिर्फ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाना है, तो इसको आप अपने एंड पे ट्राई करने की कोशिश ज़रूर करना, बाकी वीडियो में मैं तो करवाऊंगा ही, राइट। तो चलिए एक बार नज़र डाल लेते हैं रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट पे, ठीक है। सबसे पहली आइटम क्या है, cash and cash in bank and cash in hand. ये तो होगी हमारी balance sheet की आइटम, ठीक है, ये हमारी इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में नहीं आएगी। डोनेशन हमारी इनकम होती है, subscription again income, endo endowment fund balance sheet item, तो ये नहीं आएगा। लेगेसीज, लेगेसीज भी हमारी इनकम होती है, जनरल रूल जो है इनकम होती है, बाकी आगे एडिशनल इन्फॉर्मेशन में देखेंगे क्या कहता है सवाल। Interest on investment again income, interest on deposit income, sale of old newspaper income, ठीक है। ऐसे ही पेमेंट साइड आते हैं, फर्नीचर की कोई हमने पेमेंट की है तो ये तो हमारा balance sheet आइटम है। इन्वेस्टमेंट्स की हैं again balance sheet item, advance for building again asset हमारा। चैरिटीज़, चैरिटी क्या हुआ, चैरिटी तो खर्चा ही है, तो ये हो गया हमारा expense. Salaries expense, rent and taxes expense, printing expense, postage expense, advertisement as expense, insurance भी एक्सपेंस, और ये है balance carried down again balance sheet item, ठीक है। तो इसका जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनेगा उसमें क्या क्या आएगा, ये होगी हमारी डेबिट साइड, ये होगी क्रेडिट साइड, इनकम साइड और एक्सपेंडिचर साइड, ठीक है। सबसे पहली जो आइटम है हमारे पास, हम इसको करते हैं डोनेशंस, ठीक है। अब डोनेशन के बारे में एक बार एडिशनल इन्फॉर्मेशन पे भी देख लेते हैं, कुछ लिखा हुआ है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन क्या कहती है, it was decided to treat fifty percent of the amount received on account of legacies and donation as income. मतलब जो अमाउंट टोटल रिसीव हुई है उसका सिर्फ फिफ्टी परसेंट हमने जो है वो इनकम के तौर पे ट्रीट करना है। तो डोनेशन कितनी रिसीव हुई थी, थर्टी टू थाउजेंड रिसीव हुई थी, और इनकम में फिर हम कितना कर देंगे, फिर उसका फिफ्टी परसेंट सिक्सटीन थाउजेंड, ठीक है। ऐसे ही लेगेसीज के बारे में क्या कहता है, लेगेसीज भी फिफ्टी परसेंट करनी है, तो ये हो जाएगी बारह हज़ार, ठीक है। अब अगली आइटम जो है वो है हमारे पास सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन कितनी थी हमारे पास, पचास हज़ार दो सौ। उसके बाद आता है इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट, ये है तीन हज़ार आठ सौ। इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट के लिए एडिशनल इन्फॉर्मेशन में क्या कहता है, rupees two thousand due for interest on investment was not actually received. मतलब इंटरेस्ट हमें ड्यू हो गया था लेकिन पैसा मिला नहीं है, मतलब outstanding at the end of current year, तो वो हो जाएगा इसमें ऐड दो हज़ार रुपये और टोटल आ जाएगा पाँच हज़ार आठ सौ। ठीक है, अगला है इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स, सॉरी कितना दिया गया है सवाल में, आठ सौ रुपये, और न्यूज़पेपर की सेल पाँच सौ रुपये। ठीक है, ये तो होगी हमारी इनकम वाली साइड कंप्लीट। अब एक्सपेंस में देखें तो रेंट एंड टैक्सेस कितना दिया है सवाल में, चार हज़ार, और एडिशनल इन्फॉर्मेशन में क्या कहता है, liabilities to be provided for rent eight, eight hundred. मतलब ये आउटस्टैंडिंग हमारा जो खर्चा है ये इस साल का खर्चा था, लेकिन ये अभी हमारी लाइबिलिटी है क्योंकि हमने पे नहीं किया। तो करंट ईयर का जो आउटस्टैंडिंग होता है वो at the end of year होता है, उसको हम क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं। आठ सौ रुपये इसमें ऐड हो जाएगा। सैलरीज के बारे में क्या कहता है, सैलरीज कितनी थी, दस चार सौ, और ऐड होकर बारह सौ रुपये ऐड हो जाएंगे इसमें। उसके बाद क्या है, ऐड, एड अकाउंट एडवर्टीजमेंट्स कितनी थी, ग्यारह सौ, ऐड हो जाएंगे दो सौ। ठीक है, ये मैं यहाँ पर लिख नहीं रहा हूँ, वैसे आपको जो टोटल अमाउंट है वो यहाँ, अ, आपके राइट साइड में लिखनी होती है अमाउंट कॉलम में। उसके बाद क्या है, उसके बाद सीधा सीधा चैरिटी आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड, और क्या बचा, प्रिंटिंग बच गया, पोस्टेज बच गया, इंश्योरेंस बच गया। इंश्योरेंस, ये तीन आइटम वो यहाँ पर आ जाएंगी, और जो हमारे पास डिफरेंस बचेगा उसको हम कहेंगे टू सरप्लस। इनकम जो है वो हमारी ज़्यादा होएगी और एक्सपेंडिचर है जो वो है कम होगा, और जो बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा पंद्रह सौ रुपये का वो होगा हमारा सरप्लस, वो कहलाएगा सरप्लस, राइट। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या कहता है, अगला पहले तो आप ये देखिए कि सवाल में बनाना क्या है। इसमें बनाना है you are required to prepare income and expenditure account. ठीक है, again income and expenditure account बनाना है। ठीक है, तो चलिए इसको शुरू करते हैं। इस सवाल में चलिए आप छोड़िए, इस सवाल में आपको balance sheet भी बनवाते हैं।
ठीक है, इस सवाल में आपने balance sheet भी बनानी है। तो सबसे पहले जो हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट है उसकी आइटम्स देख लेते हैं। Balance from last year, again balance sheet item, subscriptions, income, life membership, life membership fees. अभी हमने पिछली class में करा था, आप लोग ध्यान दीजिए क्या हो, क्या होता था लाइफ मेंबरशिप फी हमारी जो है balance sheet item. Donations income, profit from entertainment income, sale of old books, ये भी हमारा जो है balance sheet आइटम है। इसका सिर्फ प्रॉफिट या लॉस देखेंगे हम कि क्या हुआ है, ये हमारा एसेट था। इंटरेस्ट जो है इनकम। पेमेंट्स में क्या है, रेंट है जो हमारा expenditure, electric charge expenditure, lecturer fees expenditure, office expense expenditure, printing and stationery expenditure, legal fee expenditure, books asset है, ठीक है, एक्सपेंडिचर नहीं होगा, ये एसेट परचेज होगा, balance sheet item. Furniture purchased asset, expense on नुक्कड़ ड्रामा ये होगा एक्सपेंडिचर, कैश इन है balance sheet आइटम। ठीक है, ये तो होगी हमारी बाइफर्केशन कि हमें क्या क्या बाइफर्केट करके क्या क्या हमें जो है हमारा इनकम और एक्सपेंडिचर अकाउंट में आएगा। तो इनकम और एक्सपेंडिचर अकाउंट जब हम इसका बनाएंगे तो सबसे पहले इनकम वाली साइड देख लेते हैं। सबसे पहली जो आइटम थी हमारे पास थी सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन में कितना पैसा था, बत्तीस हज़ार पाँच सौ। ठीक है, एक बार एडिशनल इन्फॉर्मेशन में देख लेते हैं क्या गिवन है। Subscription still to be received are seven fifty, मतलब साढ़े सात सौ रुपये जो इस साल की सब्सक्रिप्शन थी वो अभी आई नहीं है, outstanding at the current year, but subscription include five hundred for the year two thousand eighteen, मतलब अगले साल की जो सब्सक्रिप्शन है वो हमें एडवांस में आ गई है। तो जो सेवन फिफ्टी है वो हम ऐड कर देंगे और जो फाइव हंड्रेड है वो डिडक्ट कर देंगे, क्योंकि हम सब्सक्रिप्शन जो है वो सिर्फ इस साल के रिलेटिंग हमें इसमें इंक्लूड करनी है हमारे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ये आपको सवाल कैसे आ सकता है पेपर में, जैसे आपको डायरेक्ट कभी भी ये नहीं आ, आ सकता है ऑब्वियसली, क्योंकि एमसीक्यू टाइप, अ, एग्जाम है कि आप पूरा अकाउंट बना दीजिए। ठीक है, आपको शॉर्ट आपसे पूछा जा सकता है कि ये आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी और आपसे पूछा जाएगा कि सब्सक्रिप्शन का बैलेंस, अ, सब्सक्रिप्शन की जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर, अ, अकाउंट में आपने वैल्यू रिकॉर्ड करनी है वो कितनी होगी। ठीक है, तो उसमें आपको नॉलेज होनी चाहिए कि हमने क्या ऐड करना है, क्या सब्ट्रैक्ट करना है, और जो आपका आंसर होगा वो होगा बत्तीस हज़ार सात सौ पचास। इसी तरह से आपको किसी भी पॉइंट के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हो सकता है आपको एसेट पे पूछ ले, उसमें सेल हो इंक्लूडिंग, उसमें सेल का जो पॉइंट हो वो गिवन हो कहीं। ठीक है, तो आपको उस चीज़ के लिए प्रिपेयर्ड रहना है और आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा अच्छी हो जानी चाहिए ताकि आपको ये जो डायरेक्ट क्वेश्चन है npo के जो npo के टॉपिक में से अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आता है तो वो श्योर शॉट आपका बिल्कुल सही होना चाहिए। इसमें क्योंकि कोई ऐसा मुश्किल कंसेप्ट कुछ भी नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे इसमें से, ठीक है। चलिए सब्सक्रिप्शन के बाद क्या आता है, डोनेशन। डोनेशन कितनी थी, पच्चीस सौ रुपये, दो हज़ार पाँच सौ। इस कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन नहीं, कुछ नहीं है। उसके बाद क्या है, profit from entertainment, additional information कोई नहीं, बिल्कुल नहीं, सात हज़ार दो सौ पचास। उसके बाद क्या आया, इंटरेस्ट साढ़े तीन सौ रुपये, कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन नहीं है, राइट। चलिए एक्सपेंडिचर साइड पे अगर हम देखें तो सबसे पहले हमारे पास आइटम है रेंट, कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन नहीं। चार्जेस, इलेक्ट्रिक चार्जेस, कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन नहीं। लेक्चरर फीस, कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन नहीं। ऑफिस एक्सपेंस, कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ भी नहीं है। Direct printing and stationery, again no additional information, one zero five zero. Legal fee अठारह सौ सत्तर, कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। एक्सपेंस ऑन नुक्कड़ ड्रामा तेरह सौ रुपये, यहाँ भी कोई एक्सपेंस वो नहीं है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका जो बेसिक आइटम्स थी, जो डायरेक्ट आइटम्स थी। अब इसमें हमारे पास एक है बुक्स, एक है फर्नीचर पर फर्नीचर, और एडिशनल इन्फॉर्मेशन क्या कहती है, provide depreciation on furniture five percent including purchase, मतलब जो आपने ये परचेज की हैं एटी सिक्स हंड्रेड की, इसके ऊपर भी आपको डेप्रिसिएशन जो है वो चार्ज करना है। बुक्स के ऊपर कितना करना है, टेन परसेंट, और बिल्डिंग के ऊपर कितना करना है, फाइव परसेंट। अब सब क्वेश्चन क्या कहता है, in the beginning of year Sangh owned building twenty thousand, furniture three thousand and books two thousand. तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा अगर आपको balance sheet बनानी है, जिसमें आपको ओपनिंग जो है आइटम्स दे दी गई हैं, तो उसमें आपको जो है आपका balance sheet at the opening at the beginning of year बनाना पड़ेगा, ठीक है। वो कैसे बनेगा, balance sheet छोटा सा बना लेते हैं यहाँ पे। Balance sheet at the beginning of year कैसे बनेगी, सबसे पहले आप देखेंगे कि जो हमारा बिगनिंग का बैलेंस है बीस हज़ार, एसेट साइड आ जाएगा, तीन हज़ार आ जाएगा और दो हज़ार आ जाएगा। ये हमारा एडिशनल इन्फॉर्मेशन में ये तीनों आइटम्स गिवन थी, ठीक है। और क्या आएगा, और आपने देखना है कि आपके जो रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट है इसमें कुछ और दिया है आपको, बैलेंस फ्रॉम लास्ट ईयर दिया है, बाईस सौ सत्तर। मतलब ये कौन सा बैलेंस है? ये कैश एंड बैंक वाला बैलेंस है। कितना है? टू टू सेवन ज़ीरो ठीक है। और कोई लाइबिलिटी दी गई है क्वेश्चन में? कोई लाइबिलिटी नहीं दी गई है क्वेश्चन में। अगर दी होती तो हम उसको लाइबिलिटी साइड पे एंटर करते। और जो हमारा जो बैलेंसिंग फिगर है वो आ जाएगा कैपिटल फंड। कितना आ जाएगा? इसको एडिशन करें two seven two seven zero. ठीक है, ये जो है बैलेंसिंग फिगर है हमारे पास। अब हमारे पास कैपिटल फंड का एक अमाउंट आ गया, तो इससे हमें क्या आसानी होगी बनाने में? हमारे पास जो है balance sheet at the end of year भी बन जाएगा। ठीक है, कोई इशू आना नहीं चाहिए। कैपिटल फंड आप सबसे पहले कैपिटल फंड लिखिए टू सेवन टू सेवन ज़ीरो, अभी हमने कैलकुलेट करा। ठीक है, और balance sheet की चलो एक एक आइटम देखते हैं। लाइफ मेंबरशिप फ़ी ऐड होगी कैपिटल फंड में, बिल्कुल थ्री टू फाइव ज़ीरो। और इसके बाद क्या होगा? इसके बाद एक हमारे पास होना चाहिए सरप्लस, बट वो सरप्लस जो है हमारा अभी तक निकला नहीं है, तो पहले सरप्लस को देख लेते हैं। अब क्वेश्चन क्या कहता है कि जो बिल्डिंग है उसके ऊपर आपने ट्वेंटी, जो हमारी ट्वेंटी थाउजेंड की अमाउंट थी उसके आप ऊपर आपने फाइव परसेंट डेप्रिसिएशन देना है। आप इसके बाद देखेंगे रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट में कोई बिल्डिंग से रिलेटेड खर्चा तो नहीं है, नहीं है तो सीधा ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर फाइव परसेंट जो है वो डेप्रिसिएशन लग जाएगा और अमाउंट हो जाएगा one thousand building to depreciation on building, right. इसके बाद क्या है? बुक्स। बुक्स की स्टार्टिंग में कितनी वैल्यू थी? टू थाउजेंड रुपीज़। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हमने सिक्सटी फाइव हंड्रेड की जो थी बुक्स और खरीदी, दो हज़ार प्लस सिक्सटी फाइव हंड्रेड। और सेल कितनी करी हमने, जिसकी बुक वैल्यू थी वन थाउजेंड की, तो बुक वैल्यू में से वन थाउजेंड रुपीज़ जो है वो आप माइनस कर देंगे, बचे आपके पास सेवेंटी फाइव हंड्रेड। अगर आपको कोई डेट मेंशन नहीं है परचेज की या सेल की, तो आप जो डेप्रिसिएशन है वो हमेशा क्लोजिंग बैलेंस पर लगाएंगे। तो इस क्वेश्चन में डेप्रिसिएशन कितनी लगानी थी हमने? टेन परसेंट, और टेन परसेंट किसके ऊपर? सेवेंटी फाइव हंड्रेड के ऊपर। तो सेवन फिफ्टी जो है इस क्वेश्चन में बुक्स की जो है डेप्रिसिएशन आ जाएगी। ठीक है, चलिए ऐसे ही फर्नीचर का जो पॉइंट है, depreciation on furniture at the rate five percent. Opening value कितनी थी? थ्री थाउजेंड रुपीज़, ये रही। ठीक है, और क्या करा हमने? फर्नीचर परचेज करा एट्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का, three thousand plus eighty six hundred. और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो इलेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड इसके ऊपर डेप्रिसिएशन हम कैलकुलेट करेंगे तो बन जाएगी फाइव एट्टी। ठीक है, ये पॉइंट भी हमारा जो है डेप्रिसिएशन वाला जो है कवर हो गया। अब एक पॉइंट रहता है, कौन सा रहता है वो पॉइंट, आप लोग सोचिए, ये वाला।
जिसमें हमें बुक वैल्यू मेंशन की गई थी, ठीक है। बुक वैल्यू वन थाउजेंड रुपीज़ की थी और हमने ये बेचा कितने का, सेवन फिफ्टी का, मतलब बुक वैल्यू से कम में अमाउंट में सेल हुई तो क्या होगा, लॉस होगा। कितने अमाउंट का होगा, जो इनका डिफरेंस है उस अमाउंट का जो है वो लॉस हो जाएगा हमें सेल में, ठीक है। तो इसको आ जाएगा loss on sale of asset two fifty rupees expenditure side पे। ऐसे ही इसी, इस सवाल में भी जो आपका डिफरेंस आएगा, जो आपका बैलेंसिंग फिगर आएगा वो होगा सरप्लस। इसको यहाँ से इस कर देते हैं, सरप्लस आ जाएगा जो है बैलेंसिंग फिगर, अप्रॉक्सीमेटली शायद आपका टू फोर ज़ीरो फोर आएगा। इसको आप खुद अटेम्प्ट भी कीजिएगा और किसी को कोई डाउट हो किसी भी क्वेश्चन में या इस टॉपिक में, ये टॉपिक हमारा यहीं तक था, इसके बाद आपकी सिर्फ प्रैक्टिस है और जो है हमारे एम सी क्यूज़ है। अभी हमने रिसेंटली एम सी क्यू कोर्स भी अपना एक लॉन्च किया है, वीडियो कोर्स लॉन्च किया है। पहले एम सी क्यू कोर्स था हमारा सिर्फ जिसमें एक्सप्लेनेशंस रिटन फॉर्म में थी, अब हमने लॉन्च कर दिया है हमारा जो एम सी क्यू कोर्स है उसमें आपको वीडियो एक्सप्लेनेशंस भी मिलेंगी, मतलब सारी टीचिंग जो है आपको हर क्वेश्चन जो है वो करके दिखाया जाएगा जिसमें आपको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मिलेगी। आप वो ज़रूर लीजिएगा, अगर आपकी एग्जाम प्रिपरेशन आप चाहते हैं कि बहुत अच्छी हो जाए तो वो कोर्स आपको बहुत हेल्प करेगा। यहाँ पर जो है यूट्यूब पर जो है हम सिर्फ कंसेप्ट की बात कर रहे हैं, लेकिन जो प्रैक्टिस है, जो एम सी क्यू प्रैक्टिस है वो आपकी वेबसाइट पर ऊपर होगी सबसे अच्छी, राइट। चलिए, थैंक यू वेरी मच, आज की class में इतना ही।